जय हिंद दोस्तों, Udcra में आपका स्वागत है। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले यदि आप लोग हमारी प्राइम Team हासिल करना चाहते हैं, जो कि आपको फ्री ऑफ कॉस्ट हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिलती है, है ना। ये देख ही रहे हो दोस्तों हमारी प्राइम Team की परफॉर्मेंस, ये भी हेड टू हेड, ये भी हेड टू हेड, ये भी हेड टू हेड, है ना। यदि आप हमारी प्राइम Team पाना चाहते हैं जो कि आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिलती है, दोस्तों मैं फिर बता रहा हूँ, मेरे नाम से कोई भी बंदा अगर आपसे किसी भी तरीके से दोस्तों पैसे मांगता है तो उसे ब्लॉक करिए। क्यों? क्योंकि Udcra का Telegram channel, YouTube channel, Instagram channel सभी प्लेटफॉर्म फ्री है, जहां पे आपको जो भी डाटा दिया जाता है वो आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिलता है। तो दोस्तों मेरे टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में जाके मोर पे क्लिक करना, यहाँ पे आपको मिल जाएगा दोस्तों। यहाँ पे आपको मेरे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिलेगा। एक बात और ध्यान रखना दोस्तों, सबसे इंपॉर्टेंट, जो इंपॉर्टेंट बात है केवल आपको वही बताई जा रही है। जब आप सब्सक्राइब करते हैं ना, तो सब्सक्राइब के बाद जब तक आप बेल आइकन पे जाके ऑल पे क्लिक नहीं करेंगे आपको हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन नहीं आएगी। ध्यान रखें, किसी भी चैनल को अगर आपको सब्सक्राइब करना है तो सब्सक्राइब के बाद बेल आइकन पे जाके नोटिफिकेशन बेल पे ऑल पे क्लिक ज़रूर करिए। दोस्तों वैसे तो मुझे कुछ प्रूफ करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हमारे कमेंट्स ही सब कुछ प्रूफ कर देते हैं। ये देखिए दोस्तों, ये बंदा थर्टी थाउजेंड जीत गया, उम्मीद लगी जीएल की। सर आपकी Team से पच्चीस हज़ार जीत गया भाई, आप श्रीलंका प्राइम Team में रैंक वन चल रहा है, क्या बात है। मैं आज पाँच के जीत, ओ पाँच हज़ार जीत गए, जितने भी लगाए जितने। आ, ये कोई बंदा एक करोड़ जीत गया, कोई बात नहीं, मुझे लगता है थोड़ा बहुत इसने चेंज किया होगा, क्योंकि मैं तो जीता नहीं ना, तो ये जीता, इसने कोई ना कोई चेंज किए होंगे। आपके प्रेडिक्शंस ऊपर से भी ऊपर, क्या बात है। बीबीएल में आठ में से, अच्छा सॉरी अस्सी में से साठ कॉन्टेस्ट जीत गया, मतलब लगभग थर्टी टू थाउजेंड ये जीत गया, क्या बात है। जितने भी है दोस्तों, जितने भी, ये सत्रह हज़ार जीत रहा कोई बंदा, कम बैक, ये कोई बंदा, अच्छा अच्छा चौबीस लाख या दो करोड़ चालीस लाख, चलो जितने भी जीरो है, सत्ताईस हज़ार चल रहे हैं, क्या बात है। उसमें मेरी सिंगल Team थी, मैं फिर बता दूँ, एक Team नहीं थी, सॉरी कोई दस बारह Team नहीं, एक Team थी। ये कोई बंदा पचपन पचवंजा हज़ार नौ सौ, क्या बात है, इसके नौ सौ नौ पॉइंट, क्या बात है। तो दोस्तों आप देख रहे हो हमारी Team कितनी कहर है, है ना। ये Team आपको मिलती है हमारी टेलीग्राम चैनल पे। टेलीग्राम आपके लिए बहुत ज़रूरी है दोस्तों, चाहे आप फुटबॉल के फ़ैन हो चाहे आप क्रिकेट के फ़ैन हो, आप जानते हो मैंने फुटबॉल का सबसे बड़ा एक्सपर्ट हायर किया हुआ है ना। अब दोस्तों एक सेकंड लूँगा आपका, बैट बॉल पे खेलने का पहले पहले आप मेरी विनिंग देख लीजिए बैट बॉल पे। आ, ये देखिए दोस्तों, ये मेरी विनिंग है, सब कुछ विनिंग में है दोस्तों, डिपॉजिट कुछ नहीं है, सब कुछ विनिंग में है, है ना। अब देखिए दोस्तों बैट बॉल पे खेलने का फ़ायदा, मैं लास्ट टू डेज से खेल रहा हूँ। ये मैंने हेड टू हेड खेला, ये भी जीता, ये भी जीता। कोई पिछला देखें ज़रा, भारत का फर्स्ट इनिंग्स का, ये भी जीता, ये भी जीता, ये भी जीता। Head to head bat ball पे खेलने का फ़ायदा ही अलग है, है ना। हालांकि मैं तो दूसरे भी खेलता हूँ, यहाँ पे सबसे बड़ी ग्रैंड लीग में भी मेरा रैंक देख लिया, एक दो Team ही लगाई थी, कितना अच्छा रैंक आया है ना। तो चलिए दोस्तों अब आप लोग वीडियो एंजॉय कीजिए, टेलीग्राम ज़रूर ज्वाइन कर लेना और लाइक ज़रूर कर देना। अब आप वीडियो एंजॉय करिए।
जय हिंद दोस्तों, Udcra में आपका स्वागत है। दोस्तों अब हम बात करेंगे A league के अगले मैच की, जो कि खेला जाएगा Perth Glory और Brisbane Roar के बीच में। दोस्तों इस गेम की एनालिसिस को स्टार्ट करने से पहले मैं कल के वीडियो की बात करना चाहूँगा। कल एक लास्ट मैच का मैंने वीडियो डाला था जो कि था ऑक्सफोर्ड यूनाइटेड वर्सेस आर्सेनल। अगर आपने वो वीडियो पूरा देखा होगा, ठीक है, और आप उस वीडियो की Team से भी गए होंगे, बारिंग वन प्लेयर जो कि नहीं स्टार्ट किया था, ऑब्वियसली उसकी जगह हमें दूसरा डिफेंडर लेना था। मैं आपको दिखा देता हूँ, <clears throat> sorry दोस्तों। अब देखिए ये मेरी Team थी, ठीक है। इसमें अगर एक ये सेड्रिक स्टार्ट नहीं किया था, इसकी जगह अगर आपने मेघालिस को लिया होगा, ठीक है, और जो कैप्टन मैंने बनाया है, जो प्लेयर्स मैंने लिए हैं, ये पिक किए होंगे, तो आपने hundred percent head to head win किया होगा। क्योंकि जो मेरा सिलेक्शन था प्लेयर्स का वो मैं आपको दिखा देता हूँ। एनकेटिया का सिलेक्शन परसेंटेज ही 48% था, ठीक है, और मैंने उसको कैप्टन बनाया था, उसने दो गोल मारे, ठीक है। एलननी हमारी Team में नहीं था, बट उसका सिलेक्शन परसेंटेज बहुत कम है, तो हेड टू हेड में तो वो स्टार्ट किया ही नहीं होगा। वियरा का सिलेक्शन परसेंटेज सिर्फ 38% था और इसने भी गोल मारा, ठीक है। रॉब होल्डिंग मेरी Team में था, आ, मैंने आपको बोला भी था कि अगर सिड्रिक नहीं खेलेगा तो आपको रॉब होल्डिंग को पिक करना है, मैंने वीडियो में क्लियरली मेंशन किया था, ठीक है। आपने रॉब होल्डिंग लिया हो या आपने मेगालिस लिया हो, आप दोनों में ही विन करेंगे, ठीक है। तो और बाकी जितने भी प्लेयर्स थे सब प्लेयर्स हमारा अच्छा परफॉर्म करके गए। और दोस्तों वीडियो देखना क्यों ज़रूरी होता है, और वीडियो का जब मैंने आपको पोस्ट भी किया था तब मैंने उसमें भी क्लियरली लिखा था कि इस मैच में आप ग्रैंड लीग में फोकस करें। क्यों? क्योंकि मेरे को पहले से पता था इसमें ज़्यादा गोल्स होने वाले हैं और इसमें कोई भी प्लेयर गोल शीट पे आ सकता है, ठीक है। तो इसीलिए मैंने आपसे कहा था कि इस मैच में आपको ग्रैंड लीग पे फोकस करना है। अब कुछ लोग उल्टे सीधे कमेंट कर रहे हैं कि Team नहीं देनी होती है तो क्यों पोस्ट करते हो इस तरह की चीज़ें। जब मैं क्लियरली कह रहा हूँ कि ग्रैंड लीग है तो ऑब्वियसली मैंने वीडियो में सब कुछ मेंशन किया है। ये वही लोग हैं, मुझे पता है, जो वीडियो पूरा नहीं देखते हैं और जस्ट Team का वेट करते रहते हैं, ठीक है। आप लोगों को थोड़ा सा अपनी नॉलेज को भी यूज़ करना पड़ेगा एक अच्छी Team बनाने के लिए, ठीक है। तो दोस्तों आगे बढ़ते हैं, अब आज के मैच की बात कर लेते हैं। अब आज के मैच की बात की जाए तो Perth Glory के होम पे ये मैच होने वाला है। Perth Glory का फॉर्म उतना अच्छा नहीं है। हाँ, लास्ट मैच में इन्होंने ज़रूर एक टॉप फोर Team को हराया है, बट Brisbane Roar कंसिस्टेंटली अच्छा परफॉर्म कर रही है और I think last match पांच मैचेस में एक भी मैच नहीं हारी है ये। स्टैंडिंग्स देख लेते हैं। स्टैंडिंग्स में Brisbane Roar फिफ्थ पोजीशन पे है, दस में से तीन मैच जीते हैं, छः ड्रॉ हैं और एक लॉस है। दस में इन्होंने नौ ही गोल मारे हैं, तो गोल ज़्यादा नहीं मार रहे हैं ये, और सात गोल कंसीड किए हैं, तो डिफेंस इनका अच्छा है। वहीं अगर हम Perth Glory की बात करें तो ये बिल्कुल लास्ट पोजीशन पे है लीग की, दस में से तीन मैच जीते हैं, एक ड्रॉ है और छः लॉसेज हैं। दस में ये आठ ही गोल मार पाए हैं और पंद्रह गोल इन्होंने कंसीड किए हैं।
अब होम और अवे फॉर्म देख लेते हैं। अगर होम फॉर्म की बात की जाए Perth Glory के, तो होम फॉर्म Perth Glory का अच्छा है। तीन मैचेस में से एक भी मैच इन्होंने नहीं हारा है अपने घर पे, दो विन है और एक ड्रॉ है। तीन में इन्होंने चार ही गोल मारे हैं और सिर्फ दो गोल कंसीड किए हैं। वहीं ब्रिस्बेन रोर के अवे फॉर्म की बात की जाए तो ये भी बहुत ही बढ़िया है। इन्होंने चार मैचेस में दो मैचेस विन किए हैं, दो मैचेस ड्रॉ किए हैं, एक भी मैच नहीं हारा है अवे अवे राउंड्स में। तो ये काफ़ी अच्छी बात है और ये अकेली ऐसी Team है जो कि अवे फिक्सचर्स में एक भी मैच नहीं हारी है अभी तक। चार मैचेस में चार गोल किए हैं और दो गोल कंसीड किए हैं। That means ये डिफेंसिवली बहुत स्ट्रांग हो जाते हैं जब ये अवे खेलते हैं, ठीक है। तो आइए एक बार लाइनअप्स देख लेते हैं दोनों टीम्स की। तो लाइनअप्स कुछ इस तरीके से रहने वाली है, मैं आपको दिखा देता हूँ। ब्रिस्बेन रोर की लाइनअप में ज़्यादा चेंजेस नहीं होने वाले हैं लास्ट मैच से। जो मेलबर्न विक्ट्री के खिलाफ Team खेली थी वही आज भी खेलने वाली है, ठीक है। अब एक दो टैक्टिकल चेंजेस मैनेजर करेगा तो वो लाइनअप्स आने के बाद पता लगेगा हमें, ठीक है। अब आप देख सकते हैं इनके दो स्ट्राइकर्स हैं आगे, Carlo Armiento and Nikola Mileusnic. Carlo Armiento की बात करें तो ये बहुत ही बढ़िया फॉर्म में चल रहे हैं, ठीक है। इनका रिकॉर्ड मैं आपको दिखा देता हूँ। पिछले नौ मैच में से सात मैच इन्होंने स्टार्ट किए हैं। मिनट्स पर गेम इनका कम है, that means around साठ पैंसठ मिनट के आसपास इन्हें सब्सटीट्यूट कर दिया जाता है। तीन गोल मार चुके हैं अभी तक ये, ठीक है। और की पास ठीक है इनका, शॉट ऑन टारगेट कुछ खास नहीं है और टैकल्स भी कर रहे हैं, अटेम्प्ट कर रहे हैं एटलीस्ट। टैकल अब होते हैं या नहीं होते हैं ये बात की बात होती है, ठीक है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेयर हो जाते हैं, इसलिए इनको मैं अपनी Team में हंड्रेड परसेंट पिक करूँगा। आइए साथ साथ Team बनाते हुए भी चलते हैं। <clears throat> Sorry दोस्तों, सिलेक्शन परसेंटेज भी इनका हाई है, आप देख सकते हैं एटी परसेंट है, तो इनको मैं हंड्रेड परसेंट पिक करूँगा अपनी Team में। नेक्स्ट आपको दिखेंगे लाइनअप्स में निकोला मेलुस्निक। लास्ट मैच में ये इंजर्ड होकर बाहर गए, ठीक है, और इनका परफॉर्मेंस भी कुछ खास नहीं था लास्ट मैच में। और मैं आपको दिखा देता हूँ इनके लास्ट फाइव परफॉर्मेंसेस में भी आप इनकी रेटिंग देखेंगे तो कुछ खास नहीं है, एक मैच को छोड़कर। नौ मैचेस में छः मैचेस स्टार्ट किए हैं, चौवन का मिनट्स पर गेम का एवरेज है, तो आर्मिएंटो से भी कम मिनट्स खेल रहे हैं ग्राउंड पे। एक ही गोल मारा है इन्होंने। शॉट ऑन टारगेट एवरेज है, स्ट्राइकर के हिसाब से तो कम ही है, की पास भी एवरेज ही है, तो कुछ खास ऐसा परफॉर्मेंस इनका है नहीं, ठीक है। तो मैं इनको नहीं लूँगा अपनी Team में, मैं इनको ड्रॉप करके चलूँगा। इनका सिलेक्शन परसेंटेज भी काफ़ी कम है, बीस परसेंट के आसपास है, ठीक है। नेक्स्ट आपको दिख रहे हैं लेफ्ट विंग पे जोसेफ नोल्स। ये एक प्लेयर तो बहुत इंपॉर्टेंट है, बट it's अभी इस सीज़न ये कुछ खास कर नहीं पाया है, ठीक है। आप रेटिंग्स देख सकते हैं, लास्ट मैच में इसकी ठीक ठाक रेटिंग आई है, that means अच्छा परफॉर्म तो किया है। दो असिस्ट कर चुका है अभी तक इस सीज़न में, चौंसठ मिनट का पर गेम एवरेज है इसका, ठीक है। की पास ठीक है, एवरेज तो ज़्यादा नहीं है, सॉरी एवरेज पासेस तो ज़्यादा नहीं है, इंटरसेप्शन टैकल ठीक है। तो ये एक पंट पिक, पिक टाइप हो सकता है, ग्रैंड लीग में आप इसे ज़रूर ट्राई कर सकते हैं, ठीक है। अभी के लिए मैं इनको भी ड्रॉप करके चल रहा हूँ।
नेक्स्ट लाइनअप में हमें दिख रहे हैं जो जेओशिया, जो कि इस Team की नींव है आप कह सकते हैं, सबसे इंपॉर्टेंट प्लेयर, सारा गेम यही बनाते हैं, मैक्सिमम पासेस करेंगे, फर्स्ट चॉइस पेनल्टी टेकर हैं, कॉर्नर्स लेंगे, फ्री किक्स लेंगे, ठीक है, सारा काम यही करते हैं। तो इनको तो मैं बिल्कुल भी अपनी Team से नहीं ड्रॉप करूंगा। सिलेक्शन परसेंटेज भी आप देख सकते हैं ऑलमोस्ट 91% है, ठीक है, और कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के भी बहुत बड़ी चॉइस है ये। नेक्स्ट आपको दिख रहे हैं काई ट्रेवन। काई ट्रेवन की बात की जाए तो ट्रेडिशनली तो ये एक डिफेंडर हैं, बट इनको डिफेंसिव मिडफील्ड में खिलाया जा रहा है और ये अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं। रेटिंग्स आप इनकी देख सकते हैं, काफ़ी अच्छी है, पाँच में से चार मैचेस में सात के ऊपर की रेटिंग है। टैकल इंटरसेप्शन अच्छा कर रहे हैं, दस के दस मैच खेले हैं, नब्बे मिनट पूरा गेम खेलते हैं ये, ठीक है। असिस्ट और गोल तो नहीं कंट्रीब्यूट करते, बट मेनली डिफेंसिव पॉइंट्स और पासेस के पॉइंट्स आपको देकर जाते हैं। एवरेज पर गेम पासेस थर्टी एट है ऑलमोस्ट, इंटरसेप्शन वन पॉइंट थ्री है, टैकल थ्री पॉइंट थ्री है। तो इनको भी मैं ड्रॉप नहीं करूँगा अपनी Team में, क्योंकि ये अच्छे खासे डिफेंसिव पॉइंट्स हमें देके जाएंगे अगर ये डिफेंसिव मिडफील्ड में स्टार्ट करते हैं तो, ठीक है। नेक्स्ट आपको लाइनअप में दिखेंगे हेनरी ओहोर, जिन्हें अभी लास्ट के दो मैचेस से स्टार्ट मिलना शुरू हुआ है और इन्होंने अच्छा परफॉर्म किया है लास्ट के दो मैचेस में। 7.9 और 7.1 की इनकी रेटिंग रही। उससे पहले इन्हें एज ए सब्सटीट्यूट ही यूज़ किया जा रहा था। दो असिस्ट ही ऑलरेडी कर चुके हैं। की पास ठीक है, एवरेज एक्चुअली इनका सही नहीं आएगा बिकॉज इन्होंने साथ में सिर्फ दो ही मैच स्टार्ट किए हैं। टैकल इंटरसेप्शन भी ओके ओके है, तो इनको मैं अपनी Team में लूँगा क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि ये कल कंट्रीब्यूट कर सकते हैं, क्योंकि ये एक इम्पैक्ट प्लेयर है, ठीक है। नेक्स्ट बात कर लेते हैं, आपको दिखेंगे राइट विंग बैक पे जैक हिंगर्ट। इनके परफॉर्मेंस की बात की जाए तो अभी तक कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं है। इनकी रेटिंग से भी आपको दिख जाएगा, सब एवरेज रेटिंग्स हैं, ना टैकल इंटरसेप्शन ज़्यादा कर रहे हैं ना गोल असिस्ट कर पाए हैं अभी तक, ठीक है। ये प्लेयर बेसिकली ऐसा है, ये साठ से सत्तर मिनट खेलेगा, उसे सब्सटीट्यूट कर दिया जाएगा। हाँ, ये हो सकता है कि क्योंकि ये मैच लो स्कोरिंग जाने वाला है तो साठ सत्तर मिनट तक कोई गोल ना हो और इन्हें सब्सटीट्यूट कर दिया जाए तो उसके बीस पॉइंट आपको क्लीन शीट के मिल जाएँ, और सत्तर मिनट के बाद Team गोल खा जाए तो उस तरीके से आपको फ़ायदा दे सकते हैं। अदरवाइज़ ये आपको कुछ खास पॉइंट दे के नहीं जाने वाले हैं अगर इनका असिस्ट या गोल नहीं आता है, ठीक है। ये एक अटैक माइंडेड फुल बैक है, तो इनको मैं अभी के लिए ड्रॉप कर रहा हूँ, ठीक है। नेक्स्ट आपको दिखेंगे डिफेंसिव पोजीशंस में जॉर्डन कर्टनी पर्किंस। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट प्लेयर है और काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर रहा है इस सीज़न, ठीक है। आप देख सकते हैं तीन मैचेस में सात के ऊपर इसकी एवरेज रेटिंग है, ठीक है। दस में से आठ मैच इसने स्टार्ट किए हैं। गोल असिस्ट तो कोई खास नहीं है, बट इसका की पास एवरेज है, ठीक है। पासेस अच्छे खासे हैं और इंटरसेप्शन टैकल के बढ़िया पॉइंट देके जा रहा है। तो इसको मैं हंड्रेड परसेंट अपनी Team में लूँगा, इसको मैं बिल्कुल भी ड्रॉप नहीं करूँगा, ठीक है।
पर्किंस किधर गए, एक सेकंड दोस्तों, ये रहे, ठीक है। नेक्स्ट आपको दिख रहे हैं आपकी स्क्रीन पे चैपमैन। चैपमैन एक बहुत ही बढ़िया डिफेंडर हैं और इनके परफॉर्मेंसेस काफ़ी अच्छे रहे हैं इस सीज़न। लास्ट के दो मैचेस में खासकर आप देख सकते हैं आठ में से छः मैचेस स्टार्ट किए हैं इन्होंने, पासेस ठीक हैं, टैकल इंटरसेप्शन भी ओके ओके है। लेकिन अगर ये सेंटर सेंट्रल सेंटर बैक की पोजीशन पे स्टार्ट करते हैं तो टैकल इंटरसेप्शन कम आता है, बट स्टिल मैं इनको पिक करूंगा क्योंकि इनका सिलेक्शन परसेंटेज भी काफ़ी आई है और हेडर से भी थ्रेट है ये, इनका हेडर का गोल आ सकता है, ठीक है। नेक्स्ट आपको दिख रहे हैं नेविल, इनको मैं बिल्कुल भी ड्रॉप नहीं करूंगा। ये पहले आईएसएल में भी खेल चुके हैं, मैंने देखा है, और ये हमेशा एक थ्रेट रहते हैं। इनके पास असिस्ट पोटेंशियल भी है, चांसेस भी क्रिएट करते हैं और ये हेडर से गोल मारने में भी सक्षम है। और डिफेंसिवली तो ये आपको पॉइंट दे के जाते ही जाते हैं, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट प्लेयर है ये, इसको भी हम बिल्कुल ड्रॉप नहीं करेंगे। सिलेक्शन परसेंटेज से ही आपको समझ में आ रहा होगा, ठीक है। तो ये सात प्लेयर हम लेंगे ब्रिस्बेन रोअर से क्योंकि हम उन्हें फेवरेट्स मान के चल रहे हैं। अब कर लेते हैं Perth Glory की बात। तो गोलकीपर हमें Perth Glory का ही रहना होगा और मुझे लगता है इन्हें ही ज़्यादा चांसेस मिलने वाले हैं सेव्स करने के। अब आ जाते हैं स्ट्राइकिंग सेक्शन में। तो स्ट्राइकिंग सेक्शन में आपके पास दो ऑप्शन हैं, राय विलियम्स और डेविड विलियम्स। डेविड विलियम्स का श्योर नहीं है ये स्टार्ट करेंगे या नहीं करेंगे, राय विलियम्स जहाँ तक है स्टार्ट करेंगे, बट मैं अभी के लिए इन दोनों में से किसी को भी पिक नहीं कर रहा हूँ, ठीक है। अब आ जाते हैं मिडफील्ड में। मिडफील्ड में बात की जाए तो सबसे पहले आपको देखेंगे मैकेनेफ, जो जैसे जे ओशिया है ब्रिस्बेन रोअर के लिए, वैसे मैकेनेफ है Perth Glory के लिए। रिसेंटली इनके परफॉर्मेंसेस काफ़ी अच्छे रहे हैं, इन्होंने काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया है और फर्स्ट चॉइस पेनल्टी टेकर भी हैं ये अपनी Team के, तो इनको ड्रॉप करना बिल्कुल भी सही नहीं है। टैकल इंटरसेप्शन पासेस के अच्छे खासे पॉइंट्स देके जाते हैं ये, फ्री किक्स भी लेते हैं ये, ठीक है। इस Team की बेसिकली आप कह सकते हैं कि ये नींव है। लास्ट मैच में इन्होंने स्टार्ट नहीं किया था, तो इस मैच में जहाँ तक है कि ये स्टार्ट करेंगे। लास्ट मैच में I think ये एज अ सब्सटीट्यूट आए थे या नहीं आए थे, एक बार चेक करते हैं हम लोग। जस्ट अ सेकेंड दोस्तों। नहीं दोस्तों, ये एज अ सब्सटीट्यूट भी नहीं आए थे, लास्ट मैच में इन्हें फुल रेस्ट दिया गया है, ठीक है। तो इस मैच में हम इन्हें ज़रूर पिक करेंगे। अगर ये स्टार्ट नहीं करते हैं then I think Perth Glory की Team रियली वीक हो जाएगी, ठीक है। तो अभी के लिए हम मैकेनेफ को, बॉर्डनर की बात करें तो जहाँ तक न्यूज़ आ रही है ये इंजर्ड हो गए थे लास्ट मैच में, तो इस मैच में ये स्टार्ट नहीं कर पाएंगे। खलीफी के साथ भी सेम है, लास्ट मैच में ये इंजर्ड हो गए थे, इसलिए ये आज के मैच में जहाँ तक है स्टार्ट नहीं करेंगे, ठीक है। मिडफील्ड में से हमें एक और प्लेयर पिक करना है तो मैं जेलेकिक को पिक करूंगा, because last match में उन्होंने गोल भी मारा और इससे पहले मैचेस भी जो मैंने कवर किए हैं उसमें मैंने इन्हें चूज़ किया है, इन्होंने गोल नहीं मारा उन मैचेस में, वो बात अलग है, बट मेरे को हमेशा से पता था ये एक टैलेंटेड यंगस्टर है और ये गोल मार सकता है, तो इसको मैं पिक करूंगा। और ये डिफेंसिव पॉइंट्स भी देता है, अगर ये गोल नहीं भी मार पाया तब भी आपको बीस से बाईस पॉइंट्स दे जाएगा टैकल इंटरसेप्शन और पासिस के, ठीक है।
तो इसको मैं पिक करूँगा। लास्ट प्लेयर मैं पिक करूँगा क्लिस्बी को, Perth Glory के डिफेंडर, जो कि एक बहुत ही अटैकिंग डिफेंडर है। इनका गोल आने का चांस हमेशा रहता है, ये एक गोल स्कोरिंग डिफेंडर हैं और टैकल इंटरसेप्शन के भी अच्छे खासे पॉइंट ही देखे जाते हैं। ये जनरली फुल बैक की पोजीशन पे खेलते हैं। मैं आपको दिखाता हूँ, जैसे आपको दिख रहा है कि लेफ्ट विंग बैक की पोजीशन पे स्टार्ट किया इन्होंने, तो असिस्ट पोटेंशियल भी इनका अच्छा खासा रहता है। ठीक है, तो अभी के लिए जो मेरी Team बन रही है वो कुछ इस तरीके से है। अब कैप्टन वाइस कैप्टनसी की बात कर लेते हैं। तो क्योंकि मुझे लगता है ये मैच लो स्कोरिंग रहेगा और मुझे लगता है ब्रिस्बेन रोर डोमिनेट करेगी, तो मैं जे ओशिया को अपना कैप्टन बनाऊंगा, क्योंकि लास्ट के फ्यू मैचेस में हमने देखा है कि ब्रिस्बेन रोर के मैचेस बहुत ही लो स्कोरिंग रहते हैं। ठीक है, या तो ड्रॉ होते हैं या तो ये वन नील जीत जाते हैं। ठीक है, तो इसलिए मैं इनको कैप्टन बनाऊंगा और वाइस कैप्टन मेरे रहेंगे आर्मी एंटो, क्योंकि ये बहुत ही बढ़िया फॉर्म में चल रहे हैं और इनके गोल आने के चांसेस बहुत हाई हैं। ठीक है, तो अभी के लिए जो मेरी Team है वो कुछ इस तरीके से है। बाकी जो भी चेंजेस होते हैं अकॉर्डिंग टू द लाइनअप्स वो आपको टेलीग्राम पे अपडेट कर दिया जाएगा उनके बारे में। तो फाइनल प्राइम Team भी आपको वहीं पे मिलेगी। और मेरी रिक्वेस्ट है इस मैच में आप हेड टू हेड में ही इन्वेस्ट करें, थ्री मेंबर या फोर मेंबर ना खेलें। ठीक है, तो मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में। जय हिंद।